हेलो दोस्तों, आप सभी का एक नए वीडियो में स्वागत है। और दोस्तों, यदि आपको मेरा एफर्ट अच्छा लगता है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और दोस्तों, आप मुझे कुछ रुपयों की सुपर thanks भी कर सकते हैं। Thanks button आपको इस वीडियो के नीचे मिल जाएगा, क्योंकि दोस्तों एजुकेशनल टीचर्स में ज़्यादा प्रॉफिट नहीं होता है, मेहनत बहुत ही ज़्यादा है, गलती की कोई गुंजाइश नहीं रहती है और आपको बिल्कुल सही सही बताना पड़ता है, सही सही बोलना पड़ता है, तो काफ़ी मेहनत है। लेकिन दोस्तों बदले में हमें काफ़ी कम पैसे मिलते हैं यूट्यूब के द्वारा भी, क्योंकि इसमें महंगे महंगे ऐड नहीं चलते हैं। यानी कि यदि आपके पास टेक्नोलॉजी वाला चैनल है या कुछ और दूसरे चैनल है जिसमें व्यूज ज़्यादा होते हैं, रीच ज़्यादा है, तो आपकी आमदनी ज़्यादा होती है। लेकिन दोस्तों एजुकेशनल चैनल्स पर कंपटीशन बहुत ही ज़्यादा है और इसमें अर्निंग भी थोड़ी कम होती है और प्रमोशन के वीडियोज़ भी कम मिलते हैं, नहीं के बराबर ही मिलते हैं, नहीं मिलते हैं आप कह सकते हैं। तो दोस्तों आप लोग मुझे फाइनेंशियली हेल्प कर सकते हैं कुछ रुपयों की thanks करके, और thanks button आपको इस वीडियो के नीचे मिल जाएगा, वहाँ पर क्लिक कीजिए तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे भी मोटिवेट कीजिए। मैं आप लोगों के लिए काफ़ी मेहनत करता हूँ और मैं आप लोगों को और भी डिटेल में बताने की कोशिश करूँगा। आपके मन में जो भी सवाल है, क्वेश्चंस है या जो भी डाउट्स है, आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में कवर करूंगा। तो आप लोग सभी मेरा साथ दीजिए, please support me and help me to grow in my life. And now it's time to move on to the video.
Hello दोस्तों, आप सभी का एक नए वीडियो में स्वागत है। और दोस्तों आज हम लोग एक इंटरेस्टिंग पैराग्राफ लिखने जा रहे हैं, वो भी Translation के माध्यम से। तो दोस्तों आज का वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल है, आप लोग सभी इस वीडियो को पूरा जरूर देखेंगे। मैं आप लोगों को एक एक रूल बताऊंगा, आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं होगी। दोस्तों यदि आप अपनी English को इम्प्रूव करना चाहते हैं तो यह चैनल आपके लिए बेस्ट है। मेरे चैनल पर जितने भी वीडियोज हैं बारी बारी से सभी वीडियोज को जरूर देखेंगे, खासतौर से प्लेलिस्ट जरूर चेकआउट करेंगे। Advanced Spoken English स्ट्रक्चर का प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगा, Daily use sentences का प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगा। इसके अलावा आपको story writing, advanced essay writing का प्लेलिस्ट मिल जाएगा, वोकेब्यूलरी बिल्डिंग का प्लेलिस्ट मिल जाएगा। तो दोस्तों मेरे चैनल पर लगभग 500 से ऊपर वीडियोज हैं और सभी वीडियोज एक से बढ़कर एक हैं। And now friends it's time to start today's lesson. हमारे जीवन में हमारा परिवार महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तो दोस्तों यह किस टेंस में है? Simple present tense. सबसे पहले सब्जेक्ट, फिर वर्ब, इसमें एस या ईएस लग सकता है, और फिर ऑब्जेक्ट। अब दोस्तों यहाँ पर सब्जेक्ट क्या है, कौन भूमिका निभाता है, हमेशा पूछेंगे हु, कौन, तो आपको आंसर मिल जाएगा हमारा परिवार, यानी कि our family.
अब दोस्तों सवाल यह उठता है कि इसे सिंगुलर माने या प्लूरल, तो फैमिली को कलेक्टिवली मानेंगे तो यह होगा सिंगुलर फॉर्म में, और जब सब्जेक्ट सिंगुलर फॉर्म में हो तो वर्ब में एस या ईएस ऐड करते हैं। तो यहाँ पर वर्ब क्या है? निभाना यानी कि प्ले, महत्वपूर्ण भूमिका यानी कि एन इंपॉर्टेंट रोल। तो यहाँ पर लिखेंगे our family plays an important role हमारे जीवन में, in our life. Our family plays an important role in our life. परिवार के बुजुर्ग हमारे मार्गदर्शक और शिक्षक होते हैं। दोस्तों होते हैं, इसके लिए आप आर या इज का यूज कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए पानी उपयोगी होता है तो हम लोग क्या लिखते हैं? वाटर इज यूजफुल, तो यहाँ पर इज यूज करते हैं। सूरज गर्म होता है, द सन इज हॉट, तो यहाँ पर मेन सब्जेक्ट क्या है? परिवार के बुजुर्ग यानी कि the elders of the family. और दोस्तों यहाँ पर एल्डर्स यानी एक से अधिक है, प्लूरल फॉर्म में है, तो यहाँ पर आर यूज करेंगे। आर हमारे मार्गदर्शक और शिक्षक होते हैं, are guides and teachers. The elders of the family are our guides and teachers. वे हमें जीवन के प्रारंभिक पाठ पढ़ाते हैं। तो दोस्तों यह भी है सिंपल प्रेजेंट टेंस में। सबसे पहले लिखेंगे दे, इसके बाद वर्ब यानी कि टीच अस, वे हमें पढ़ाते हैं, दे टीच अस। ऑब्जेक्ट क्या है, क्या पढ़ाते हैं? जीवन के प्रारंभिक पाठ यानी कि the initial lessons of life. दोस्तों इनिशियल काफी इंपॉर्टेंट वर्ड है, इससे इनिशियली भी बनता है, यानी कि शुरुआती दौर में initially I was not successful, मैं सफल नहीं था, बाद में मैं सफल हो गया, लेटर आई बिकेम सक्सेसफुल। तो इनिशियली वर्ड का काफी ज्यादा यूज होता है। They teach us the initial lessons of life. हमारे हम उम्र के सदस्य हमारे दोस्त जैसे होते हैं, तो यहां पर लिखेंगे the members of our age group are like our friends. The members of our age group are like our friends. हम लोग उनके साथ का आनंद लेते हैं। We enjoy their company. We enjoy their company. हमारा परिवार हमारी सबसे बड़ी ताकत है, तो यहां पर लिखेंगे our family is our biggest strength. Our family is our biggest strength. एक आदर्श परिवार में मां नींव की तरह कार्य करती है। तो दोस्तों यह भी है सिंपल प्रेजेंट टेंस में। यहां पर सब्जेक्ट क्या है? मां। तो यहां पर लिखेंगे एक आदर्श परिवार में, in an ideal family mother acts, नींव की तरह, एज द फाउंडेशन। तो यहां पर फाउंडेशन काफी इंपोर्टेंट वर्ड है। In an ideal family mother acts as the foundation. वह अपने बच्चों की महत्वपूर्ण शिक्षिका होती है। तो यहां पर लिखेंगे she is the most important teacher of her children. She is the most important teacher of her children, यानी कि सबसे महत्वपूर्ण, सुपरलेटिव डिग्री में है, मोस्ट इंपोर्टेंट। वह अपने बच्चों को नैतिक मूल्यों के बारे में शिक्षा देती है, यानी कि she teaches her children नैतिक मूल्यों के बारे में, अबाउट द मोरल वैल्यूज।
She teaches her children about the moral values. एक वही है जो परिवार के सभी सदस्यों को एक साथ रखती हैं। एक वही है, इसके लिए लिखेंगे she is the one. She is the one जो परिवार के सभी सदस्यों को एक साथ रखती है। Who keeps the family members together, यानी कि एक साथ। She is the one who keeps the family members together. दूसरी तरफ पिता एक रक्षक की तरह कार्य करते हैं। On the other hand, father acts as a protector. तो यहां पर प्रोटेक्टर काफी इंपॉर्टेंट वर्ड है। On the other hand, father acts as a protector. वे परिवार के एक मजबूत सदस्य होते हैं। तो यहां पर लिखेंगे he is a strong member of the family. He is a strong member of the family. एक आदर्श परिवार वही है जिसमें छोटे सदस्य बुजुर्ग सदस्यों का सम्मान करते हैं। तो यहां पर लिखेंगे an ideal family is the one जिसमें इन विच छोटे सदस्य young members respect elder members. An ideal family is the one in which young members respect elder members. वे उनकी आदेशों का पालन करते हैं। They obey their orders. They obey their orders. जब कभी वे कोई महत्वपूर्ण निर्णय लेते हैं तब वे अपने बड़ों से परामर्श लेते हैं। जब कभी when ever they take any important decision, तब के लिए कोमा दे देंगे। वे अपने बड़ों से परामर्श लेते हैं। दे टेक एडवाइस या फिर दे कंसल्ट देयर एल्डर्स। और दोस्तों जब टेक एडवाइस लिखेंगे तो यहाँ पर आपको फ्रॉम लिखना पड़ेगा, फ्रॉम देयर एल्डर्स। और जब कंसल्ट लिखेंगे तो इसके बाद कोई भी प्रीपोजिशन यूज नहीं करेंगे। Whenever they take any important decision they consult their elders. आदर्श परिवार में सभी सदस्यों को अपने अपने विचार व्यक्त करने की स्वतंत्रता होती है। इन एन आइडियल फैमिली सभी सदस्यों को अपने अपने विचार व्यक्त करने की स्वतंत्रता होती है। तो सबसे पहले लिखेंगे सभी सदस्यों को स्वतंत्रता होती है। All the members have freedom, अपने अपने विचार व्यक्त करने की, to express their views. In an ideal family all the members have freedom to express their views. सभी सदस्य एकता और सहयोग के साथ रहते हैं, तो यह भी है सिंपल प्रेजेंट टेंस में। यहाँ पर सब्जेक्ट क्या है? सभी सदस्य, ऑल द मेंबर्स लीव रहते हैं एकता और सहयोग के साथ, with unity and cooperation. All the members live with unity and cooperation. वे एक दूसरे की भावनाओं का ध्यान रखते हैं, तो यहां पर लिखेंगे they care about each other's feelings. They care about each other's feelings. अतः यह कहा जा सकता है कि प्रत्येक सफल व्यक्ति के पीछे एक आदर्श परिवार होता है। सो, या फिर आप हेंस भी लिख सकते हैं, it can be said that, Behind every successful individual there is an ideal family. Hence, it can be said that behind every successful individual there is an ideal family. यदि हमारा परिवार हमारे साथ है तो हम किसी भी प्रकार की कठिनाइयों से लड़ सकते हैं। तो यहां पर लिखेंगे if our family is with us, हम किसी भी प्रकार की कठिनाइयों से लड़ सकते हैं। We can fight with any kind of difficulties. If our family is with us, we can fight with any kind of difficulties. I hope friends आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। यदि यह मेरा एफर्ट आप लोगों को अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मेरे चैनल पर जितने भी वीडियोज हैं सभी वीडियोज को जरूर देखिएगा। All right friends, thanks for watching, have a great day.